हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मैं चैनल स्माइल ओपन लिभी डॉक्टर पुनुम जब भी दांट में दर्द होता है तो वो इतना ऐसान यह होता है कि मन करता है इस दांट को निकलवा दिया जाए और इसके लिए हम सोचते हैं कि कैसे भी करके इसको निकलवाए या फिर आपको भी ऐसे सिचुशन में हो जहां आप डेंटिस्ट के पास नहीं जा सकते उसका ट्रेट्मेंट नहीं करवा सकते तब क्या किया जाए कौन से दवाई ली जाए क्या दवाई से दांट का दर्द रुकेगा यह सब सवाल आपके मन में रहते हैं तो अगर ऐसे सिचुशन में आप भी हो तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको दांट के दर्द को तुरंट ठीक करने के तरीके बताने वाली हो तो वीडियो को आप अन तक जरूर देखेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलेगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियो की नौटिफिकेशन मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक सबसे पहले तो यह जानते हैं कि आखिर दांट में दर्द होता क्यों है किन कारणों की वजी से दांट में अगर आपने कभी कुछ खाना खोया और खाते वक्ता कर आपके दांट में दर्द हो रहा तो ये infection की वज़े से दर्द हो सकता है या फिर आपके दान्तों में कोई cavity है उसकी वज़े से दर्द हो सकता है जब cavity होती है दान्त में तो खाना है वो दान्त के अंदर फर्ज जाता है और उसकी वज़े से आपके दान्त में दर्द हो सकता है या फिर अकल दाड का जो दर्द होता है जब भी अकल दाड है वो निकलने की कोशिश करती है तो आपके दान्त और साथ ही साथ आपका जो जबड़ा है यहां पे बोन है उसमें भी आपके दर्द होता है और यह दर्द इतना ज्यादा खतरनाक होता है कि कुछ भी सहर मतलब मे बगते बातoin नेकिव ए؟ वह वहां कोई दन्त में आप आपके दान्त में आपके होरा वह सकता है सकता अगर आपकी रात को सोते वित तो आपको क्या करना है मैं आपको सिर्फ Sud to तरीके बतारी हूं ऐसे तो बहुत सारी चीजे होती है जो हम दांत पर लगा कि दांत की दांत को थोड़ी देर के लिए रहाँ दे सकते हैं लेकिन उन के पहली जो है वह लोंग या फिर लोंग का तेल अगर आप अपने आपने सुना होगा या आपने इस्तेमाल भी क्या होग या लोंग लगाया होगा इससे आपके दान को राहत मिलती है लेकिन अगर आपको अच्छे से उसको ठीक करना है दर्द को गाइब करना है तो इसके लिए आपको लोंग रखने से कुछ नहीं होगा आपको उसका एक पेस्ट बनाना होगा उसको कैसे बनाना है आपको दो या अच्छे से पीस लेना है कुटने के बाद शके इंदर तोड़ा सा नारिल का तेल या फिर अगर आपके घरमें लगे तो लुटी कर सकते हो ऐसा अगर आप करते हो तो आपका दांद का दर्द है वो कुछी ताइम में दिन 5 तु 10 मिन्ट दर्द है कम हो जाएगा और धिरे दिरे ठीक हो जाएगा इससा नहीं होता है कि आपने जो लोंग का पेस्ट है वो लगाया और आपका दान्थ का दस हमेशा के लिए गायब हो गया यह सिर्फ टेंप्रेरी रिलिफ होता है दान्थ में जब भी दर दब किसी ने किसी कारण की विज़े से होता है तो उसका ट्रीटमेंट करवाना बहु है तो आपको कुछ भी लोंग पीशने की जरूत नहीं आप कोटन डॉल के अंदर डालना है दो या तीन बून और फिर आपके दान्थ में जिसमें दर्द हो रहा है महां लगा कि अच्छे से दबा के रख लिए उससे भी आपका दान्थ का तर्द भो ठीक हो जाता है दूस करने का काम करते हैं साथ ही इंफ्लामेशन दूर करते हैं और अनल जैसे गुण की वज़े से आपके दान्थ के दर्द को भी ठीक करता है तो आपको क्या करना है इसके दो या तीन तरेके हैं इस्तेमाल करने के अगर आपके फरंट दान्थ में या दर्द हो रहा है तो आप के बहुत सीवेर पेन है तो ऐसी सिचुशन में आपको ताजा मुरूद के पतियों को एक बावल में उबाल लेना है याई पानी गरम उबला होगा पानी इसमें पतिया डालने हो थोड़ी दिर और दो या तीन मिट तक चलाते रहना है फिर उस पानी को छान कर एक ग्लास पान में दर्द हो रहा है तो वो भी ठीक होता है तो इसका एक नेचरल माउथ वोश की तरह भी काम करता है इसके अलावा आपको अमरूद की पतियों को पीस कर इसका पेस्ट बना कर इसमें थोड़े सा हल्दी और नमक एड़ करके उसको भी अगर आप जिस दान्त में दर्द हो वहां लगा कि कुछ देर तक छोड़ते हो तो इससे भी आपके दान्त का दर्द है वो ठीक होता है यह दोनों ही होम रेमेडी काफी फाइदे मंद होती है इनसे काफी फर्ग पढ़ता है काफी दान्त का दर्द हो ठीक होता है लेकिन कोई भी होम रेमेडी दान्तों से रिल जोरत नहीं पड़ेगी लेकिन अगर दाप में कोई केविटी है कोई अपसेश बन गई है अकलदार्ड में कोई मसुड़ा उपर आ गई ऐसे कोई सिच्वेशन है और आपके दाप में दर्द है तो आपको डेंटिस्ट के पास जाकि उसका ट्रीटमेंट करवाना पड़ेगा यह तो रही होम रेमेडी की बात अब यह जानते हैं कि मैंने जिसे स्टार्ट में बताया है तो मैं आपको एक या दो कुछ मेडिसिन बताऊंगी अगर आप होम रेमेडी से ठीक नहीं हो पारे और आपको टेंपरेरी अपने दाप के दर्द को ठीक करना है तुरंद तो कौ और बोडी में दूसरी जगह जाके नुकसान करती हैं लेकिन अगर आपकी दान्त में तेज दर्द हो गया और आप चाहते हो कि नहीं मुझे को मैडिसिन लेनी है तो आप नॉर्मल एबुप्रोफेन ले सकते हो एनल जैसिक जो मैडिसिन आती है आपको वही लेनी है एक या द दान्त में दर्द एक बार रुग गया है फिट जैसे दर शुरूआ फिट आपने मेडिसिन ले लिए ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है यह सिर्फ टेंपरेरी एक थोड़ी सी देर के लिए होता है कि जिस टाइम आपको डेंटिस नहीं मिल रहा है साथ मैंने बहुत सारे मेरे इसे पेशिंट्स है जिनको देखा है कि कभी वो डेंटिस के पास गया उन्होंने डेंटिस ने उनके दान्त में दर्द के लिए या टेंपरेरी रिलिफ के लिए अगर उनको एंटिबाटी का कुछ कोस्ट दिया है तो वो अपने मन से दुबारा जब उनके कभी भी द इसाफ से देंटिस्ट वो आपको दवाई लिखके देते हैं ऐसा नहीं होता है कि आप दान्त में दर्द वा और आप एंटिबाटिक का कोर्स ले रहे हो उससे आपको दुगुना नुकसान हो सकता है दूसरी कोई प्रॉब्लम हो सकती है इसलिए बिना प्रेस्क्रिप्शन के दर्द को मैडिसंज नहीं लेनी है यहां कि आप दर तोपिक अगर आप लोगों कोई वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साथ ही जोइन बटन पे क्लिक करके आप मेंबर्शिप जोइन कर सकते हो और दांतों और मसुड़ों से लेटेड कोई भी समझ्या हो तो आप कमेंट करके हमें पूछ सक पे हैं थैंक यू